अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, ये एक लेटेस्ट वीडियो है जिसके अंदर मैं आपको कंप्लीट प्रोसीजर समझा दूंगा कि भैया आप लोगों ने pi network के अंदर के वाई सी को कैसे सबमिट करना है। उसके अलावा अगर दोस्तों आपको पता नहीं है कि भैया testnet to pi network के अंदर क्या है, तो इसके ऊपर भी मैंने ऑलरेडी वीडियो बना रखी है, वो वीडियो मेरे इस चैनल पर आप लोग जाकर देख सकते हैं। तो pi network के अंदर दोस्तों के वाई सी करने के लिए सबसे पहले आप लोगों ने ऊपर थ्री डॉट के ऑप्शन पर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर दोस्तों आपको काफी सारे ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे। यहाँ पर आप लोगों ने मेनेट के ऑप्शन के अंदर आ जाना है, ठीक है। मेनेट के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। उसके बाद यहाँ पर दोस्तों आपको मेनेट चेकलिस्ट का ऑप्शन देखने को मिल रहा होगा, ठीक है। सिंपली आप लोगों ने इसके ऑप्शन पर क्लिक करना है। अब यहाँ पर दोस्तों आप लोग देख सकते हैं pi network के अंदर मेनेट चेकलिस्ट के जो स्टेप्स हैं वो आपको देखने को मिल रहे होंगे, ठीक है। अब हमने के वाई सी को सबमिट करना है और वो है सातवां स्टेप जिसके थ्रू हम के वाई सी को सबमिट करेंगे। बट उससे पहले दोस्तों आपके पास पाई ब्राउजर की एप्लीकेशन इंस्टॉल होनी चाहिए, पाई वैलेट बना होना चाहिए, पाई वैलेट कंफर्म होना चाहिए। तो ये जितना भी स्टेप्स है ना, सातवें स्टेप से पहले पहले ये आपके कंप्लीट होना चाहिए, तो तभी आप लोग pi network के अंदर के वाई सी को सबमिट कर सकते हो। अब यहाँ पर बहुत सारे लोग कहते हैं कि यार मेरी pi network की के वाई सी सबमिट नहीं हो रही, तो भाई कैसे सबमिट होगी जब तक आपके स्टेप्स ही कंप्लीट नहीं होंगे, ठीक है। तो जब आपके सातवें स्टेप से पहले सारे स्टेप्स कंप्लीट हो जाएंगे, आप लोगों ने सातवें स्टेप के ऊपर क्लिक करना है। आप देख सकते हैं पाई ब्राउजर के थ्रू अब यहाँ पर pi network की के वाई सी का जो ऑप्शन है वो यहाँ पर ओपन हो जाएगा, अगर आपको pi network की के वाई सी स्लॉट अवेलेबल हो चुकी होगी। उसके बाद दोस्तों आपको कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने को मिल जाएगा, नाइस टू मीट you. तो यहाँ पर आपको फॉर्म दिया गया है, तो आप लोगों ने इस फॉर्म को फिल करना होगा, ठीक है। अब सबसे पहले आप लोगों ने लैंग्वेज को चूज करना है, जो लैंग्वेज आपकी होनी चाहिए वो इंग्लिश होनी चाहिए। उसके बाद यहाँ पर आप लोगों ने डेट ऑफ बर्थ चूज करनी है, डेट ऑफ बर्थ आपकी I D card वाली होनी चाहिए, ठीक है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपने अपने कंट्री को सिलेक्ट करना है कि भैया आप किस कंट्री से हैं। अगर आप लोग इंडिया से हैं, बांग्लादेश से हैं, तो अपनी कंट्री को चूज करना है। तो मैंने पाकिस्तान को चूज कर लिया है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर I D type के अंदर आपने आना है। यहाँ पर आपने ड्राइविंग लाइसेंस आपको दिया गया है, नेशनल I D card दिया गया है, पासपोर्ट दिया गया है। इनमें से आप किसके थ्रू pi network की के वाई सी सबमिट करना चाहते हैं, तो जो रिकमेंडेशन होता है वो है नेशनल I D card, लेकिन यहाँ पर मैंने ड्राइविंग लाइसेंस को चूज किया है। अब यहाँ पर आपको दो ऑप्शन दिए गए हैं, सबसे पहले ऑप्शन को चूज करना है, उसके बाद आपने I agree करना है, उसके बाद आपने लास्ट ऑप्शन को चूज करना है, I agree करना है, उसके बाद आखिर में आपने let's go के ऑप्शन पर क्लिक करना है। दोस्तों आप देख सकते हैं हमारा जो डाटा है वो यहाँ पर अपलोड होना स्टार्ट हो चुका है। उसके बाद दोस्तों आपको कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। अब आप लोगों ने I D card की या फिर आपने पासपोर्ट की फोटोज को यहाँ पर अपलोड करना है। नेक्स्ट आपने यहाँ पर करते जाना है। उसके अलावा यहाँ पर दोस्तों आपको बताया गया है कि भैया आपने फोटो किस तरह से खींचनी है, तो मोबाइल आपका लैंडस्केप मोड में होना चाहिए और लाइट बिल्कुल क्लियर होनी चाहिए, ठीक है। मतलब जो कुछ आप लोग खींच रहे हो ना वो क्लियर नजर आनी चाहिए, ठीक है। उसके अलावा दोस्तों आपने I D type के अंदर देख लेना है कि भैया आपने जो चूज किया था पहले I D type के अंदर I D card choose किया था या ड्राइविंग लाइसेंस चूज किया था, तो वही सिलेक्ट होना चाहिए, ठीक है। यहाँ पर मैंने ड्राइविंग लाइसेंस को चूज किया था, I am ready के ऑप्शन पर मैं यहाँ पर क्लिक कर दूंगा। अब आपने यहाँ पर I D की आईडी कार्ड की या फिर आपने पासपोर्ट की यहाँ पर फ्रंट फोटो आपने यहाँ पर ऐड करनी है, ठीक है। तो यहाँ पर मेरा ड्राइविंग लाइसेंस है, तो यहाँ पर मैं ड्राइविंग लाइसेंस के जो फ्रंट फोटो है, फ्रंट साइड वाली फोटो यहाँ पर मैं सबसे पहले यानी कि खींच लूंगा, ठीक है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं फ्रंट फोटो हमने खींच ली है। उसके बाद ऐड बैक फोटो पर आपने क्लिक करना है और यहाँ पर आईडी कार्ड की आपने बैक फोटो को यहाँ पर खींचना है, ठीक है। अब यहाँ पर दोस्तों आप लोग देख सकते हैं मैंने ड्राइविंग लाइसेंस की फ्रंट फोटो और बैक फोटो यहाँ पर यानी कि अपलोड कर दी है, ठीक है। उसके बाद दोस्तों आप लोगों ने क्या करना है, सिंपली आप लोगों ने नेक्स्ट स्टेप के ऑप्शन पर क्लिक करना है। अब यहाँ पर आईडी कार्ड की फ्रंट फोटो बैक फोटो आपको दोबारा से देखने को मिल रही होंगी। उसके अलावा आपको एक कंप्लीट फॉर्म यहाँ पर दिया गया है, यहाँ पर आपने अपनी पूरी इंफॉर्मेशन यहाँ पर इंटर करनी होगी, ठीक है। सबसे पहले आप लोगों ने यहाँ पर क्या इंटर करना है, आप लोगों ने अपना फर्स्ट नेम यहाँ पर इंटर करना है, ठीक है। उसके अलावा आपने मिडल नेम इंटर करना है और यहाँ पर आपने अपना लास्ट नेम इंटर करना है। अगर दोस्तों आप लोगों के यहाँ पर तीन नेम है तो सबसे पहला आपका फर्स्ट नेम के अंदर आएगा, दूसरा यानी कि मिडल नेम के अंदर आएगा, तीसरा लास्ट नेम के अंदर आएगा। अगर आपके दो नेम है तो फर्स्ट नेम और लास्ट नेम ही आपका होगा। उसके अलावा दोस्तों आपने जेंडर के अंदर आपने जेंडर सेलेक्ट करना है कि मेल है फीमेल है। उसके बाद डेट ऑफ बर्थ आपने इंटर करनी है, वही करनी है जो कि आपके आईडी कार्ड के ऊपर मौजूद है। उसके बाद यहाँ पर आप लोगों ने अपनी ईमेल आईडी को यहाँ पर इंटर करना है और यहाँ पर डॉक्यूमेंट आईडी नंबर जो भी आपका है वो आप लोगों ने यहाँ पर इंटर करना है। उसके बाद आपने expiry date of ID आप लोगों ने यहाँ पर इंटर करना है, ठीक है। उसके बाद आपने नीचे आना है, अगर आपकी एक्सपायरी डेट नहीं है तो आपने इस चेक बॉक्स को चेक करना है। उसके बाद यहाँ पर कंट्री ऑफ रेजिडेंस, मतलब आप किस कंट्री के अंदर रहते हैं आपने उस कंट्री को चूज करना है। अब आपने एड्रेस लाइन वन और एड्रेस लाइन टू के अंदर अपना एड्रेस इंटर करना है, वही करना है जो कि आपके आईडी कार्ड के ऊपर मौजूद है। उर्दू के अंदर है तो यहाँ पर आपने उर्दू के अंदर इंटर करना है, इंग्लिश के अंदर है तो इंग्लिश के अंदर आपने यहाँ पर इंटर करना है। उसके बाद नीचे आपने सिटी को इंटर करना होगा, जिस भी सिटी के अंदर आपने रहना है उस सिटी का सूबा आपने इंटर करना है और उस सिटी का जिप कोड क्या है वो आप लोगों ने यहाँ पर इंटर करना है। अगर जिप कोड पता नहीं है तो आप लोगों ने सिंपली गूगल के अंदर आना है, गूगल के अंदर आपने अपने सिटी के साथ जिप कोड इंटर करना होगा और यहाँ पर आपके सिटी का जो जिप कोड है वो यहाँ पर आ जाएगा। फर्ज किया मेरा राजनपुर है तो मैं राजनपुर जिप कोड यहाँ पर इंटर करूंगा और उसके बाद यहाँ पर मेरा जो जिप कोड होगा वो यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा। तो आपने भी इसी तरह से अपने सिटी का जिप कोड मालूम कर लेना है। तो यहाँ पर दोस्तों मैंने जिप कोड अपना सिटी का मालूम कर लिया है, उसके बाद यहाँ पर मैं इंटर कर दूंगा, ठीक है। तो सिंपली दोस्तों आप लोगों ने इस तरह से इस फॉर्म को फिल करना है जैसे कि मैंने आपको बताया है। इस फॉर्म को फिल करने के बाद दोस्तों आप लोगों ने क्या करना होगा, आप लोगों ने सिंपली नेक्स्ट स्टेप के ऑप्शन पर आपने क्लिक करना है। जैसे नेक्स्ट स्टेप के ऑप्शन पर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देख सकते हैं लोडिंग प्लीज वेट, तो आपने यहाँ पर थोड़ा सा वेट करना होगा। उसके बाद यहाँ पर आइडेंटिटी कंफर्मेशन के आखिरी स्टेप के अंदर आपने अपनी फेस की रिकॉग्नाइजेशन करानी है, मतलब कि आप लोग रियल में पर्सन है या फिर रोबोट है, ठीक है। तो यहाँ पर आपकी वीडियो रिकॉर्ड होगी, उस वीडियो के अंदर आपने फेस को ऊपर करना होगा, नीचे करना होगा, सारा कुछ आपको यहाँ पर बताता हूँ। सिंपली आपने यहाँ पर स्टार्ट रिकॉर्डिंग के ऑप्शन पर आपने क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर आपने अपने फेस को इस गोल बॉक्स के अंदर आपने लाना है, ठीक है। मतलब कि फेस को आपने सामने लाना है, ग्रीन पट्टी आपके इर्द गिर्द दिखाई दी जा रही होगी, ठीक है। और यहाँ पर आपने थोड़ा सा मुस्कुराना होगा। उसके अलावा आप लोगों ने यहाँ पर लेफ्ट देखना होगा तीन सेकंड के लिए, उसके बाद आप लोगों ने राइट देखना होगा तीन सेकंड के लिए और वहां पर भी आपकी फोटो ले ली जाएगी। इसी तरह से आपने ऊपर देखना है, इसी तरह से आपने नीचे देखना है। दोस्तों आपकी यहाँ पर जो लाइवनेस चेक होगी ना वो यहाँ पर कंप्लीट हो जाएगी, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं हमारा जो डाटा है वो यहाँ पर अपलोड होना स्टार्ट हो चुका है, तो थोड़ा सा आपने यहाँ पर वेट करना है। उसके बाद यहाँ पर दोस्तों आपने जो फॉर्म फिल किया है इंफॉर्मेशन डिटेल वाला, वो फॉर्म आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। अगर आप लोगों ने दोस्तों यहाँ पर कुछ एडिटिंग करनी है, मतलब आपको लगता है कि भैया इस फॉर्म के अंदर मैंने कुछ गड़बड़ कर दिया, तो उसको आप लोग चेंज भी कर सकते हैं। ऊपर आपको पेंसिल का ऑप्शन दिया गया है, इस पेंसिल के ऑप्शन पर क्लिक करके, ठीक है। लेकिन दोस्तों यहाँ पर मैंने फॉर्म को सही तरह से फिल किया है, तो यहाँ पर मुझे नहीं लगता कि मैंने कुछ यहाँ पर चेंजिंग करनी है। तो इस वजह से दोस्तों यहाँ पर मैं क्या करूंगा, यहाँ पर मैं सिंपली नेक्स्ट के ऑप्शन पर क्लिक करूंगा। उसके बाद यहाँ पर दोस्तों आपको आईडी कार्ड की फ्रंट फोटो और बैक फोटो यहाँ पर देखने को मिल जाएगी और यहाँ पर आपने जो भी आपके आईडी कार्ड के ऊपर फोटो होगी, मतलब कि ड्राइविंग लाइसेंस के ऊपर जिसके ऊपर भी फोटो होगी वो आपको देखने को मिल जाएगी और जो करंट में आपने फोटो ली होगी वो भी आपको देखने को मिल जाएगी। उसके बाद यहाँ पर आपने सिंपली क्या करना है, सिंपली आप लोगों ने यहाँ पर देख लेना है और यहाँ पर आपने सबमिट एंड पे के ऑप्शन पर क्लिक करना है और यहाँ पर आपने यस डाटा is accurate के ऑप्शन पर क्लिक करना है। अब दोस्तों दोबारा से हमारा जो डाटा है वो यहाँ पर अपलोड होना स्टार्ट हो चुका है। अब यहाँ पर दोस्तों देख सकते हैं कॉन्ग्रेचुलेशंस, आपकी जो pi network के अंदर के वाई सी है वो यहाँ पर सबमिट हो चुकी है। और यहाँ पर स्टेटस अगर आप लोग देखेंगे तो अभी आपको अप्लाइड का स्टेटस देखने को मिल रहा होगा, क्योंकि आपने अभी pi network की के वाई सी को अप्लाई किया है, मतलब कि सबमिट किया है। अब यहाँ पर थोड़ा सा वेट होगा इसको अप्रूव होने में, तो आप लोगों ने यहाँ पर थोड़ा सा वेट करना होगा, ठीक है। अब यहाँ पर हम देखते हैं कि आपने किस तरह से देखना है कि आपकी pi network की के वाई सी अप्रूव हुई है या नहीं हुई। तो आपने pi network के अंदर मेनेट चेकलिस्ट के अंदर आपने आना है, तो यहाँ पर आपको मेनेट चेकलिस्ट के अंदर जितने भी स्टेप्स होंगे वो आपको यहाँ पर देखने को मिल रहे होंगे, ठीक है। और यहाँ पर आपको टाइमर भी अब आपका स्टार्ट हो चुका होगा। अब दोस्तों देख सकते हैं सातवां स्टेप जो है उसके अंदर तो हमने के वाई सी सबमिट कर दिया है, बट यहाँ पर आठवें स्टेप के अंदर आप लोगों ने वेट फॉर के वाई सी रिजल्ट करना है, मतलब कि आपने यहाँ पर वेट करना होगा। आपने अगर सही तरह से फॉर्म को फिल किया होगा तो यहाँ पर आपकी pi network की के वाई सी जो होगी वो बहुत जल्द यहाँ पर अप्रूव हो जाएगी। तो I hope दोस्तों आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। इस वीडियो के अंदर दोस्तों मैंने आपको कंप्लीट तरीका बता दिया है कि भाई आपने pi network के अंदर के वाई सी को कैसे सबमिट करना है। तो मैं मिलता हूं दोस्तों आपसे नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपके कुछ क्वेश्चन रह जाते हैं तो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। मैं मिलता हूं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। अपना रखिएगा बहुत सारा ख्याल। अल्लाह हाफिज़।